केंद्रीय मंत्रिमंडल का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश FDI नीति में हालिया संशोधन भारत में अंतरिक्ष क्षेत्र में क्रांति लाने के लिए तैयार है। नीति अब नामित उप क्षेत्रों में 100 फीसदी तक FDI की अनुमति देती है, जिसमें अंतरिक्ष क्षेत्र के भीतर विभिन्न गतिविधियों के लिए विशिष्ट सीमाएं निर्धारित की गई हैं। आपको बताएं कि इसके तहत उपग्रह निर्माण और संचालन जैसी गतिविधियों के लिए चौहत्तर फीसदी तक FDI की अनुमति दी गई है, जबकि लॉन्च वाहनों और स्पेस पोर्ट के निर्माण के लिए उनचास फीसद सीमा रखी गई है। इसका उद्देश्य अंतरिक्ष क्षेत्र के महत्वपूर्ण क्षेत्रों में विदेशी निवेश प्रवाह को सुव्यवस्थित करना, तकनीकी नवाचार और क्षमता निर्माण के लिए अनुकूल वातावरण को बढ़ावा देना है। आपको बताएं कि सरकार अप्रैल 2023 में भारतीय अंतरिक्ष नीति लेकर आई है। इस क्षेत्र में जून 2020 में इन स्पेस की स्थापना भी महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित हुई है। इसने भारत के अंतरिक्ष उद्योग में निजी क्षेत्र की भागीदारी को काफी आगे बढ़ाया है। इसरो और निजी उद्यमों के बीच की खाई को भी इसने प्रभावी ढंग से पाटने का काम किया है, जिससे वह कई प्रकार की अंतरिक्ष गतिविधियों में शामिल हो सके। इसी तरह साल 2019 में स्थापित new space India limited NSIL भी भारत के अंतरिक्ष क्षेत्र को बदलने में महत्वपूर्ण रहा है। space sector की बात करें तो यहाँ घोषित नई विदेश नीति प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष निवेश नीति ने देश की स्पेस इंडस्ट्री को अचानक ग्लोबल मैप पर ला दिया है। स्पेस में ऑटोमेटिक रूट से 100 फीसदी तक FDI की अनुमति के बाद कंपनियां अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के मौके तलाशने में अब जुट गई हैं। अनुमान लगाया जा रहा है कि देश का space sector अगले 10 साल में पांच गुना बढ़कर 44 अरब डॉलर के पार हो जाएगा। विशेषज्ञों का मानना है कि भारत ने अपने अंतरिक्ष क्षेत्र में 100 फीसदी तक FDI की अनुमति देकर विदेशी निवेशकों की बड़ी संख्या में आने, तकनीकी हस्तांतरण और रिसर्च और वैज्ञानिक सहयोग का रास्ता खोल दिया है। दूसरी ओर सैटेलाइट विनिर्माण और संचालन, सैटेलाइट डेटा उत्पादों और ग्राउंड सेगमेंट और उपयोगकर्ता सेगमेंट के लिए चौहत्तर प्रतिशत FDI की अनुमति अब दे दी गई है। चौहत्तर फीसद से अधिक ये गतिविधियां सरकारी मार्ग के अंतर्गत आती हैं। इसके अलावा लॉन्च वाहनों और संबंधित प्रणालियों के विकास और अंतरिक्ष यान को लॉन्च करने और प्राप्त करने के लिए स्पेस पोर्ट के निर्माण के लिए स्वचालित मार्ग के तहत FDI उनचास प्रतिशत तक तय की गई है। भारतीय अंतरिक्ष क्षेत्र में शामिल कंपनियों के अनुसार यह कदम SpaceX, Virgin Galactic, Starlink, Amazon, Blue Origin, Airbus Defence and Space, Rocket Lab, Maxar Technologies और यूटेलसेट जैसे वाहन व्यवसायों को लॉन्च के लिए भी दरवाजे अब खोल सकता है। और अब खबर कारोबार से जुड़ी हुई।